जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन करते हैं हम आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। तो बे- तो बेटा ध्यान देंगे, आज की क्लास में हम लोग क्या पढ़ने जा रहे हैं। आज की प्ल-, क्लास में हम लोग अकाउंटिंग फॉर द goodwill या accounting treatment for the goodwill के बारे में क्या करेंगे, पढ़ाई करेंगे। तो देखो, अ, अगर हम अपने पिछले क्लास की बात करें, यानी इससे पहले वाली क्लास की बात करें, तो मैंने आपको valuation of goodwill के बारे में पूरा बता दिया था, या method of goodwill के बारे में मैंने आपको क्या किया था, पूरा का पूरा बता दिया था, जिसमें मैंने आपको average profit method, super profit method, capitalisation profit method, जो कि आपकी स्क्रीन पे दिख रहा होगा, और कैपिटलाइजेशन में आपके दो मेथड थे, जिनमें आपका था एवरेज प्रॉफिट कैपिटलाइजेशन मेथड और फिर आपका क्या था, सुपर प्रॉफिट कैपिटलाइजेशन मेथड। तो इन सबको हम लोगों ने क्या किया था, आपका लास्ट क्लास में ही कंप्लीट कर लिया था। बेटा मैं सही कह रहा हूँ कि नहीं कह रहा हूँ? सही कह रहा हूँ। तो अगर आपने पिछला क्लास नहीं लिया है तो चैनल पे आपका पिछला क्लास रिकॉर्ड है, उसको आप जाके वहाँ से क्या कर सकते हो, देख सकते हो। तो आज की क्लास में हम इस ट्रीटमेंट के बारे में बात करेंगे और इसका जो ट्रीटमेंट है ये ना सिर्फ एडमिशन पे हम बात करेंगे, बल्कि हम इसके रिटायरमेंट और डेथ वाले कॉन्सेप्ट के आधार पे भी हम चलेंगे, क्योंकि जो ट्रीटमेंट हम goodwill का पढ़ने जा रहे हैं, इसका जो कॉन्सेप्ट है ये आपके एडमिशन में भी है, आपके रिटायरमेंट में भी है और आपके किस में है, डेथ में भी है। तो भाई क्योंकि रिवीजन क्लास चल रही है तो सारा का सारा कॉन्सेप्ट हम क्या करेंगे, वन बाय वन एक साथ ही इसको समझने का प्रयास करेंगे। ठीक है, तो हेडिंग सब लोगों ने डाल लिया है, accounting treatment for the goodwill. तो accounting treatment for the goodwill में सबसे पहले जैसे मैं आप लोगों के लिए डायग्राम बना रहा हूं, उस डायग्राम को आप लोग क्या करिए, अपनी अपनी कॉपी में बेटा जी बना लीजिए। ठीक है, तो accounting treatment for the goodwill सबसे पहले on the base of admission, on the base of admission, on the base of admission, और दूसरा है आपका on the base of retirement and death.
On the base of the retirement and the death. यानी आपको देखा जाए तो तीन चैप्टर एक साथ आप करने जा रहे हो, एडमिशन के बेस पे भी और रिटायरमेंट के बेस पे और आपके किसके बेस पे, डेथ के बेस पे भी आप करने जा रहे हो। अब ध्यान दो यहाँ पे, जब आप एडमिशन की बात करते हो, जब आप किसकी बात करते हो, एडमिशन की बात करते हो, तो एडमिशन में जो goodwill का डिस्ट्रीब्यूशन होगा, जो आपका किसका डिस्ट्रीब्यूशन होगा बेटा, goodwill का डिस्ट्रीब्यूशन होगा, वो आपका एसआर के बेस पे होगा। किसके बेस पे होगा आपका, एसआर के बेस पे होगा। एसआर मानी सेक्रीफाइसिंग रेशियो। और जो आपका रिटायरमेंट और डेथ की जब हम बात करेंगे, जब हम किसकी बात करेंगे, रिटायरमेंट और डेथ की बात करेंगे, तो यहाँ पे जो goodwill का डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो जीआर के बेस पे होगा। किसके बेस पे होगा बेटा, जीआर के बेस पे होगा। पॉइंट क्लियर हो गया। अब एसआर का हमारे पास एक छोटा सा फॉर्मूला है और वो फॉर्मूला क्या है आपका, old ratio minus new ratio. Old ratio minus आपका क्या, न्यू रेशियो। और जीआर का हमारा जो फॉर्मूला है वो फॉर्मूला है आपका क्या, new ratio, new ratio minus old ratio. ठीक है बेटा जी, इतना समझ में आ गया सबको, इतना कॉन्सेप्ट समझ में आ गया सबको, ठीक है। तो रिटायरमेंट और डेथ में जब हम goodwill डिस्ट्रीब्यूट करेंगे वो किस रेशियो में करेंगे, जीआर के बेस पे। और एडमिशन के केस में हम goodwill डिस्ट्रीब्यूट करेंगे किसके बेस पे, एसआर के बेस पे। फॉर्मूला क्लियर हो गया। अब यहाँ पर ध्यान से आपको समझने की बात है और वो है आपकी क्या, जर्नल एंट्री। पहले इसको समझिए, जर्नल एंट्री, ठीक है। तो जब आप जर्नल एंट्री की बात करोगे, जब आप किसकी बात करोगे बेटा, जर्नल एंट्री की बात करोगे, तो जो भी पार्टनर, ध्यान से सुनिए मेरी बात को, और इसी बेस पे हम जर्नल एंट्री करेंगे, जिस भी पार्टनर को लॉस होगा उसी पार्टनर के बैलेंस को हम क्रेडिट करेंगे। जिस भी पार्टनर को क्या होगा, लॉस होगा, उसी पार्टनर को हम क्या करेंगे, उसी पार्टनर के बैलेंस को हम क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे। और जिस पार्टनर को प्रॉफिट हो रहा है उस पार्टनर को हम क्या करेंगे, उसके कैपिटल को क्या करेंगे, डेबिट करेंगे। क्लियर हो गया। अब समझो ध्यान से, जब एडमिशन के केस की अगर हम बात करेंगे तो एडमिशन में किसको लॉस होता है, नए पार्टनर को लॉस होता है या पुराने पार्टनर को लॉस होता है? सोचो जरा, नए पार्टनर को लॉस होता है या फिर पुराने पार्टनर को लॉस होता है? सर पुराने पार्टनर को लॉस होता है, क्योंकि पुराना पार्टनर का ही हिस्सा तो नए पार्टनर को दिया जाता है, है ना? पुराने पार्टनर का हिस्सा ही तो नए पार्टनर को दिया जाता है, सही है कि नहीं है? अच्छा, रिटायरमेंट और डेथ में किसको लॉस होगा? जो पार्टनर छोड़कर जा रहा है, जो पार्टनर छोड़कर जा रहा है, क्यों? क्योंकि अगर वो छोड़कर नहीं जाता तो उसको पैसा मिलता रहता कि नहीं मिलता रहता, लेकिन अब उसको मिलेगा ही नहीं, क्यों? क्योंकि अब तो वो जा रहा है छोड़कर, है ना। तो रिटायरमेंट और छोड़, रिटायरमेंट और डेथ के केस में किसको पैसा में, किसको लॉस हो रहा है सर? जिस पार्टनर, जो पार्टनर रिटायर हो रहा है या जो पार्टनर क्या हो रहा है जिसकी डेथ हो रही है। समझ में आ रहा है? तो अब इसके आधार पर goodwill को समझना है। एडमिशन के केस में जब हम goodwill की बात करेंगे, एडमिशन के केस में हम जब किसकी बात करेंगे बेटा, goodwill की बात करेंगे, तो हमारी, हम अभी आपको डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ goodwill की एंट्री बता रहे हैं। किसकी बता रहे हैं एंट्री? डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ goodwill की एंट्री बता रहे हैं आपको, ठीक है बेटा, ध्यान से समझो। <clears throat> तो हमारी एंट्री क्या होगी अब बताओ। नया पार्टनर के कैपिटल को क्या कर दिया जाएगा? डेबिट कर दिया जाएगा। नए पार्टनर के कैपिटल को क्या कर दिया जाएगा? डेबिट कर दिया जाएगा। और पुराने पार्टनर के कैपिटल को क्या कर दिया जाएगा? क्रेडिट कर दिया जाएगा। हाँ या ना? अच्छा, इस वाले केस में क्या एंट्री होगी? जो रिटायरमेंट और डेथ वाली में एंट्री बताओ। जो रिटायर पार्टनर है उसके कैपिटल को क्या करेंगे? क्रेडिट करेंगे। जो रिटायर पार्टनर होगा उसके, भाई लॉस तो उसी को हो रहा है ना, उसके कैपिटल को क्या कर देंगे? क्रेडिट। और जो पार्टनर बचा है उसको क्या कर देंगे? डेबिट कर देंगे। ये बेसिक जर्नल एंट्री समझ में आ गई कि नहीं आ गई? ये बेसिक जर्नल एंट्री आ गई। अब इसी बेसिक जर्नल एंट्री को अपने दिमाग में सेव कर लो, अपने दिमाग में क्या कर लो? सेव कर लो। और अब वन बाय वन हम केस उठाएँगे और फिर एंट्री को हम लोग परफॉर्म करेंगे। क्लियर हो गया बेटा? चलो ध्यान से समझो। <clears throat> तो जब हम एडमिशन की बात करते हैं, जब हम किसकी बात करते हैं बेटा? एडमिशन की बात करते हैं, तो इसमें जो हमारी पहला, जो, जो हमारा पहला पॉइंट होता है, मेरे साथ लिखिएगा, when goodwill and capital amount bring by, bring by new partner. ठीक है, when goodwill and capital amount bring by new partner, यानी जब goodwill और कैपिटल का पैसा नया पार्टनर लेकर आता है तो फिर हम सब एंट्री क्या करते हैं सर? तो उस केस में हमारी एंट्री होती है बेटा bank account debit to new partner capital, new partner capital account और टू आपका क्या? Goodwill अमाउंट, टू आपका क्या? Goodwill अमाउंट। पॉइंट समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अब दूसरी एंट्री देखो, भाई एक बात बताओ, goodwill वाले बैलेंस को बांटा जाता है या कैपिटल वाले बैलेंस को बांटा जाता है? goodwill वाले को या कैपिटल वाले को? सर goodwill वाले को बांटा जाता है, क्योंकि कैपिटल से कहाँ हमें मतलब है कोई, है ना। यानी goodwill को बांटो, goodwill अमाउंट लिखो, goodwill, उसी की second entry, goodwill amount distribute between, अब यहाँ पे हम ओल्ड पार्टनर रखें या सेक्रीफाइसिंग पार्टनर रखें, इसका आंसर दीजिए। ओल्ड पार्टनर रखें या सेक्रीफाइसिंग? हमेशा याद रखिए सेक्रीफाइसिंग, क्योंकि कभी-कभी आपको देखने को मिलेगा कि जो कुछ, जैसे मान लीजिए चार पार्टनर हैं, चार में से सिर्फ तीन ही पार्टनर सेक्रीफाई कर रहे हैं, चार में से कितने पार्टनर सेक्रीफाई कर रहे हैं? तीन। तो goodwill क्या चारों में बांटी जाएगी या सिर्फ तीन में बांटी जाएगी? सिर्फ तीन में, क्योंकि जो सेक्रीफाई करेगा सिर्फ उसी को goodwill हम क्या करेंगे बाबू, बांटेंगे। ठीक है, यानी goodwill amount distribute between sacrificing partner, sacrificing partner. अच्छा, इसकी एंट्री क्या होगी बेटा, ध्यान देंगे, इसकी एंट्री होगी आपकी goodwill account debit to sacrificing partner capital account, capital account, goodwill account debit to sacrificing partner capital account. समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अच्छा, कभी-कभी एक एडिशनल एंट्री और करनी पड़ती है, ध्यान दीजिएगा। इसको हम नाम देते हैं एडिशनल एंट्री, क्योंकि ये सब केस में नहीं होगी। ठीक है भैया, ये अगर क्वेश्चन में मेंशन रहेगा तभी हम इस एडिशनल एंट्री को करेंगे, अदरवाइज हम इसकी एंट्री को नहीं करेंगे। सर वो क्या एंट्री होगी, ध्यान देंगे। उस एंट्री को हम कहते हैं, लिखिए मेरे साथ, सम टाइम, लिखा क्या है, some time goodwill amount, goodwill amount withdraw by, withdraw by old partner. Some time, देखो क्या लिखा है, सम टाइम, यानी जब पार्टनर goodwill को विड्रॉ करेगा। सर मान लो विड्रॉ ही ना करे तो, तो अगर विड्रॉ ही नहीं करेगा तो ये एंट्री करने की क्या कोई आवश्यकता है? आंसर है नहीं सर, कोई भी आवश्यकता नहीं है। तो सर क्या एंट्री होगी सर, जल्दी से बताओ। तो बेटा इसकी एंट्री देखो जरा, Partner capital, partner capital account debit to bank account, partner capital account debit to bank account. बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो अब आप देखो एडमिशन के केस में जब goodwill पार्टनर के द्वारा लाई जा रही है, goodwill के साथ साथ पार्टनर क्या लेके आ रहा है, कैपिटल भी लेकर आ रहा है, तो हमने उसकी एंट्री भी कर दी, goodwill और कैपिटल लाने की भी एंट्री कर दी, goodwill को बांटने की भी एंट्री कर दी, और अगर किसी पार्टनर ने goodwill को विड्रॉ कर लिया तो उसकी भी हम लोगों ने क्या कर दी बेटा, एंट्री कर दी। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? अभी देखो असली कॉन्सेप्ट तो अब रह, अब आने को है। अब वो असली कॉन्सेप्ट क्या है सर, समझो ध्यान से। कभी-कभी ऐसा होगा कि पार्टनर सिर्फ कैपिटल लेकर आए, goodwill ही भूल जाए। ऐसा हो सकता है, ऐसा हो सकता है। तो सर क्या करें सर, उस केस में क्या करें सर? तो उस केस में आप सिर्फ और सिर्फ कैपिटल की रिकॉर्डिंग करेंगे। उस केस में सिर्फ और सिर्फ आप किसकी रिकॉर्डिंग करेंगे? कैपिटल की रिकॉर्डिंग करेंगे। तो सर एक बात बताओ, goodwill की रिकॉर्डिंग नहीं करेंगे क्या? अरे goodwill आई ही नहीं है तो क्या हम goodwill की एंट्री करेंगे? आंसर है नहीं सर। लेकिन हाँ, यहां पर एक छोटा सा अजम्पशन लेंगे हम। हम छोटा सा क्या लेंगे बाबू? अजम्पशन लेंगे। और अजम्पशन क्या लेंगे कि हम ये मानेंगे कि आप goodwill लेकर नहीं आए हो तो कोई बात नहीं, हम आपके हिस्से की goodwill, जो भी आपके हिस्से की goodwill है, उतना ही पैसा आपकी कैपिटल से भी माइनस कर देंगे। उतना ही पैसा आपकी कैपिटल से क्या कर देंगे? माइनस कर देंगे। पॉइंट समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? यानी क्या करेंगे, कैपिटल की एंट्री करेंगे और जो भी उसके हिस्से की goodwill आई है, जैसे मान लीजिए एक लाख रुपया उसका कैपिटल है, वो एक लाख का कैपिटल लेकर आया, बीस हजार उसको goodwill का भी लाना था, लेकिन वो goodwill का पैसा लेकर नहीं आया, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं। पहली एंट्री क्या होगी? Bank account debit to capital account, कितने रुपए से? एक लाख रुपए से, सही है ना? कितने रुपए से? एक लाख रुपए से। अब उसके हिस्से की goodwill कितनी थी सर? बीस हजार। तो एक काम करो, उसके, उसका कैपिटल बीस हजार से क्या कर दो, घटा दो। और कैपिटल को घटाने के लिए क्या करते हैं हम, डेबिट करते हैं या क्रेडिट करते हैं? कैपिटल को बढ़ाने के लिए क्रेडिट करते हैं और कैपिटल को घटाने के लिए क्या करेंगे, क्या करेंगे? डेबिट करेंगे। यानी क्या एंट्री हो जाएगी? New partner capital account debit to जो पार्टनर सेक्रीफाई कर रहा है। यानी क्या एंट्री हो जाएगी? New partner capital account debit to sacrificing partner capital account. बताओ समझ में आया कि नहीं आया? आओ एंट्री करते हैं, आओ एंट्री करते हैं।
यहाँ पे लिखो बेटा नोट, नोट क्या, इंपॉर्टेंट, क्योंकि अक्सर यहाँ पे हम गलती कर जाते हैं। When new partner does not, does not bring goodwill amount in cash, when, अच्छा पार्टनर लिख छोड़ दिया मैंने, when new partner, यहाँ पार्टनर लिख दीजिएगा, when new partner does not bring goodwill amount in cash, ठीक है, कैपिटल लेकर आए हो ना, हम यहाँ पे लिख दे रहे हैं, एग्जाम्पल लिख दे रहे हैं, ठीक है, एग्जाम्पल न्यू पार्टनर कैपिटल कितना लेकर आए बेटा वो, तो हम यहाँ पे एक लाख लिख दे रहे हैं, ठीक है, ठीक। और share of goodwill, share of goodwill new partner, मान लीजिए कितना रुपए है आपका, बीस हजार है, ठीक है बेटा। चलो एंट्री करेंगे, पहली एंट्री करेंगे, क्या एंट्री होगी भाई, bank account debit to new partner capital, new partner capital कितने रुपए से, एक लाख से, कितने रुपए से, एक लाख से, ठीक है, क्लियर। अब क्या करेंगे, goodwill is distributed, new partner, new partner share of goodwill distributed, new partner share of goodwill क्या आपका डिस्ट्रीब्यूटेड। बेटा क्या एंट्री होगी, हाँ बताओ बताओ बताओ, मन में बताओ जल्दी से, क्या एंट्री होगी, new partner capital account debit to क्या, सेक्रीफाइसिंग पार्टनर कैपिटल अकाउंट। बताओ बेटा समझ में आ गया कि नहीं आ गया, कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? सर एक बात बताओ, नरेशन तो आपने लिखाया ही नहीं किसी का। अरे बेटा क्यों नहीं लिखाया, ध्यान से देखो, ऊपर वाला जो पॉइंट है वही नरेशन है तुम्हारा, वही क्या है तुम्हारा नरेशन है। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? तो अब goodwill रिलेटेड टू एडमिशन।
goodwill related to आपका क्या? एडमिशन। बताओ कोई समस्या है इसमें अब? है? क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? एक बार फटाफट फिर से देख लेते हैं, बहुत जल्दी से। नोट हो गया सबका? जल्दी से नोट करो बेटा, समय नहीं है, जल्दी नोट करो, एग्जाम आने वाला है। चलो देखो हमने क्या स्टार्ट किया, हमने आपसे कहा कि जब आप एडमिशन की बात करोगे तो goodwill हम <clears throat> कैसे बांटेंगे? goodwill हम एसआर के रेशियो में बांटेंगे, यानी सेक्रीफाइसिंग के रेशियो में बांटेंगे। बात सही है कि नहीं सही है? उसके बाद फिर उसके बाद आपने क्या पढ़ा, पहला केस क्या था कि जब पार्टनर अपने साथ goodwill और कैपिटल का पैसा दोनों ला रहा है तो क्या एंट्री करेंगे? Bank account debit to new partner capital account debit to goodwill account. और फिर उसी goodwill को जब हम बांटेंगे तो क्या एंट्री करेंगे? Goodwill account debit to sacrificing partner capital account. और कभी-कभी क्या होगा कि जब goodwill विड्रॉ कर लिया जाएगा नए पार्टनर के, सॉरी पुराने पार्टनर के द्वारा, तो फिर क्या एंट्री होगी? Partner capital account debit to bank account. सही है कि नहीं है? और अगर सर मान लो पार्टनर goodwill ना लाए तो कोई बात नहीं, कैपिटल तो लाएगा, कैपिटल तो लाएगा, तो कैपिटल की एंट्री करेंगे कि नहीं करेंगे? क्या एंट्री करेंगे sir? Bank account debit to new partner capital account. और सर फिर क्या करेंगे, उसके कैपिटल से उसके हिस्से की goodwill क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे, यानी क्या एंट्री करेंगे, new partner capital account debit to sacrificing partner capital account. बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? कोई दिक्कत तो नहीं किसी को? अब दूसरे फेज की तरफ चलते हैं, और दूसरा फेज हमारा क्या कहता है बेटा, एडमिशन और रिटायरमेंट। एडमिशन और क्या आपका रिटायरमेंट। आइए देखते हैं। देखो एडमिशन और रिटायरमेंट में तो कोनो समस्या नहीं है, तो कोई समस्या नहीं है, ठीक है, कोई समस्या नहीं है। क्यों? क्योंकि इसमें सिर्फ एक ही एंट्री होगी, इसमें goodwill लाना नहीं है, इसमें सिर्फ goodwill निकालना है। इसमें goodwill सिर्फ क्या करना है, निकालना है। लाएगा कौन? कोई लाएगा क्या? नहीं सर। हाँ, पुराने वाले मिलकर देंगे किसको, जो जा रहे हैं, जो धरती पे हैं फिर भी जा रहे हैं, या जो, जो धरती से जा चुके हैं उनको भी देना है, देना तो पड़ेगा भाई, ठीक है, पार्टनरशिप डीड कहेगी। चलो आगे देखो, इसमें क्या करेंगे, देखो इसमें सिर्फ एक ही एंट्री होगी, when goodwill amount, when goodwill amount transfer, when goodwill amount transfer to, uh, retiring partner, retiring partner या फिर डेथ पार्टनर, by remaining partner, by remaining partner. मतलब ये जो पैसा दिया जाएगा goodwill का, ये किसके द्वारा दिया जाएगा? रिमेनिंग पार्टनर के द्वारा ही तो दिया जाएगा। हाँ जी भाई, सही कह रहे हैं गलत कह रहे हैं? ठीक है, तो जो पार्टनर निकला है उसकी क्या एंट्री करेंगे? पहले तो ये बताओ जो पार्टनर बचा है उसके कैपिटल को क्या करेंगे, डेबिट करेंगे या क्रेडिट करेंगे? डेबिट करेंगे या क्रेडिट करेंगे? तो उसके जो पार्टनर बचे हैं उनके कैपिटल को क्या कर देंगे हम, डेबिट कर देंगे, और जो जा रहा है उसके कैपिटल को क्या कर देंगे, क्रेडिट। यानी यहाँ पे हमारी एंट्री होगी remaining partner capital account debit to retire, और रिटायर के जगह अगर क्या है, डेथ वाला कर रहे हैं तो क्या लिखेंगे, death partner capital account, partner capital account. बताओ बेटा जी, समझ में आ गया कि नहीं आ गया? कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? बस इससे ज़्यादा कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। लोग झूठे हवा उड़ाते हैं कि सर goodwill का ट्रीटमेंट बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा है। अरे बड़ा बड़ा कुछ नहीं है यार, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, बस आपको समझने की देर है। बस आप समझ गए, सारा कॉन्सेप्ट यहीं पे है। क्लियर हो गया बेटा? अब सवाल किया जाए, चलिए फटाफट सवाल किया जाए, ठीक है। बहुत जल्दी से सवाल करते हैं, नोट कर लीजिए जल्दी से इसको, नोट कर लीजिए। अच्छा, कल की केस, कल की क्लास में एक बात याद रखिएगा, कल का जो हमारा क्लास रहेगा उसमें हम वर्कमैन कंपनसेशन, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन और, अम, और क्या बचा भाई, बस दो ये तो, तो है, वर्कमैन कंपनसेशन और इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व वाले कॉन्सेप्ट को क्या करेंगे, कवर करेंगे, एडमिशन को भी लेकर और किसको लेकर, रिटायरमेंट को लेकर, ठीक है। और फिर उसके बाद एक चैप्टर और करेंगे जिसका नाम क्या है, रीवैल्यूएशन। क्या नाम है आपका, रीवैल्यूएशन। और जैसे ही रीवैल्यूएशन हमारा ख़त्म हो जाएगा फिर उसके बाद हम एडमिशन के फिर आपको सवाल लगाना स्टार्ट कर देंगे, क्योंकि रीवैल्यूएशन के बाद आप बनाओगे पार्टनर कैपिटल Account, फिर बनाना है बैलेंस शीट जो हम ऑलरेडी पढ़ ही रहे हैं, और रीवैल्यूएशन जैसे ही खत्म होगा दो तीन एक दो क्लास में क्वेश्चन करा के फिर सीधा आ जाएंगे किस पे, रियलाइजेशन पे। क्यों सर रियलाइजेशन पे डायरेक्ट क्यों? अरे उसके बाद बचा क्या, क्योंकि एडमिशन के साथ रिटायरमेंट और डेथ का भी तो क्वेश्चन लगवाऊंगा मैं भाई। आप, आप एक बात बताओ, पार्टनर एडमिशन में जब आप बात करते हो, जब आप किसकी बात करते हो, जरा सामने देखो एक मिनट, जरा सामने देखो सभी लोग, ये मैंने लिखा एडमिशन, ठीक है, ये मैंने लिखा रिटायरमेंट, ये मैंने लिखा डेथ। अब जरा देखो इसमें कॉमन क्या क्या है। goodwill तीनों में कॉमन है, है ना। वर्क मैन कंपनसेशन, बताइए भैया तीनों में कॉमन है। फिर इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व तीनों में कॉमन है, ओह हाँ। फिर उसके बाद आ, आपका हाँ partner capital account, partner capital account, partner capital account, बताइए क्या तीनों में कॉमन है? तीनों में कॉमन। देखो एक चीज़ जानो, थोड़ा सा ही डिफरेंस है, उन्नीस बीस का ही अंतर है, ज़्यादा नहीं डिफरेंस है, बस उन्नीस बीस का अंतर है। रिटायरमेंट में उसके कैपिटल को सेटल करना है, डेथ में उसके कैपिटल को ट्रांसफ़र करना है, बस बाकी सब सेम है, बाकी कुछ चेंज नहीं है। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? ठीक है, उन्नीस बीस का अंतर है खाली। उसके बाद फिर क्या आता है आपका बैलेंस शीट, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे सब में कॉमन ही कॉमन है ना। अच्छा सर चेंज क्या क्या है, चेंज देख लो। चेंज में सबसे पहले new PSR, new PSR, इसमें, इसमें, इसमें चेंज है कि नहीं है चेंज? और मैं आपको कमाल की बात बताऊं, रिटायरमेंट और डेथ में बराबर है। रिटायरमेंट और डेथ में क्या है, बराबर है, ये आप जानिए। यहाँ पे फिर उसके बाद और क्या सर, और क्या चेंज है, एक जगह पे एसआर निकालना है और दो जगह पे क्या निकालना है, जीआर निकालना है। एक जगह पे एसआर, दूसरी जगह क्या, जीआर। बताओ। अच्छा फिर उसके बाद और क्या कॉमन है, एक कॉमन चीज़ तो हम छोड़े दिए, बताओ क्या, रीवैल्यूएशन account, रीवैल्यूएशन account यहाँ भी वही है, यहाँ भी वही है, यहाँ भी क्या है, वही है। तो ये आप देखो, देखो जो Partnership जानते हो ना, लोग कहते हैं, बच्चे अक्सर डरते हैं कि Partnership का मतलब ये होता है कि सरदर्द, जबकि Partnership बहुत इजी है। आप एक ही चीज को दस जगह पढ़ते हो, इसीलिए कंफ्यूज रहते हो। ये आप जानो, एक ही चीज को दस जगह आप पढ़ते हो। आप goodwill की कैलकुलेशन एडमिशन में भी पढ़ रहे हो, change in profit sharing ratio में भी पढ़ रहे हो, रिटायरमेंट में भी पढ़ रहे हो, डेथ में भी पढ़ रहे हो, और फिर कहते हो अरे सर क्या कुछ अलग अलग है क्या? अलग कुछ नहीं है यार। रीवैल्यूएशन वाला भी एडमिशन में पढ़ना है, रिटायरमेंट में भी पढ़ना है, डेथ में भी पढ़ना है, सब में सेम ही तो है। चेंज क्या है सर? चेंज सिर्फ दो तीन चार पॉइंट हैं, बाकी सब इजी है, सब सेम टू सेम है। एक जगह पढ़ लो, बाकी सब जगह सेम रहेगा, ये आप जानो। क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? ठीक है, चलो अब हम लोग सवाल करते हैं आगे। देखो, चलो पहले हम एडमिशन से रिलेटेड क्वेश्चन करते हैं। लिखो ज़रा, question related to admission, question related to admission, ठीक है। एक्स वाई जेड पार्टनर है, एक्स वाई जेड क्या है, पार्टनर है, इनका पी एस आर इक्वल है। और एक चीज़ जानो, जिसका पी एस आर इक्वल उसका सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग भी इक्वल, ये भी आप जानो। जिसका पी एस आर इक्वल उसका गेनिंग और सेक्रीफाइसिंग भी क्या आपका इक्वल। कंफ्यूज ही नहीं होना है। अभी मैंने आपको पी एस आर नहीं रिवाइज कराया है, इसीलिए मैं यहाँ पे कोई भी पी एस आर वाला नहीं ले रहा हूँ, कैलकुलेशन वाला नहीं ले रहा हूँ, ठीक है। चलो तो, अ, मान लीजिए ए एडमिट हुआ, ए का आपने एडमिशन किया, ठीक है। ए अपने साथ एक लाख रुपया as a capital, as a capital और बीस हज़ार, बीस नहीं तीस हज़ार share of goodwill, share of goodwill, ठीक है, तीस हज़ार share of goodwill. Old partner withdraw, old partner withdraw fifty percent share of goodwill. ध्यान से सुनना बेटा, जो ओल्ड पार्टनर है उन्होंने क्या किया कि अपने हिस्से का पचास परसेंट goodwill विड्रॉ किया है, पूरा नहीं विड्रॉ किया है। कितना परसेंट विड्रॉ किया है? सिर्फ पचास परसेंट। पॉइंट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? चलो आओ क्वेश्चन करते हैं अब, जल्दी से जल्दी से फॉर्मेट बनाएंगे। हाँ जी, चलो जल्दी से एंट्री देखेंगे। पहली एंट्री क्या होगी सर? हमारी पहली एंट्री होगी बेटा bank account debit to A capital. अच्छा एक चीज़ मेरी बात सुनना ध्यान से, ए कैपिटल अकाउंट, मान लीजिए क्वेश्चन में आपको ये लिखा रहे कि आपको पार्टनर कैपिटल अकाउंट बनाना है फिक्स्ड मेथड से, मान लो एक मिनट के लिए, क्या बोला मैंने कि सर पार्टनर कैपिटल अकाउंट बनाना है किस मेथड से, तो सर क्या जर्नल एंट्री पे कोई प्रभाव पड़ेगा? आंसर है हाँ, सिर्फ इतना सा प्रभाव पड़ेगा, इत्तू सा प्रभाव पड़ेगा, इत्तू सा। बताएं क्या? कैपिटल के जगह करंट लिख देना बस, कैपिटल की जगह क्या लिख देना? करंट, क्योंकि आप फिक्स्ड कैपिटल मेथड में दो Account बनाते हो ना, पार्टनर कैपिटल Account और पार्टनर करंट Account, और पार्टनर करंट Account में सारा डाटा ट्रांसफर करते हो ना, तो खाली इत्तू सा ही तो अंतर है। जहां पार्टनर कैपिटल Account लिख रहे हो वहां पे क्या लिखेंगे? Partner capital, sorry partner current account. किस केस में? goodwill वाले केस में बस, और किसी में नहीं, क्योंकि ये बैलेंस तो पार्टनर कैपिटल Account में जाएगा ना, ये वाला बैलेंस किस में जाएगा? पार्टनर कैपिटल Account में जाएगा, और goodwill वाला किस में जाएगा? करंट वाले में जाएगा। क्लियर हो गया बेटा? चलो अब आगे देखेंगे। यहाँ पे बैलेंस, अच्छा यहाँ पे क्या लिखेंगे? टू goodwill. ए बाबू कितना लिखेंगे यहाँ पे? कैपिटल कितना हो गया? एक लाख, और यहाँ पे कितना बेटा? तीस हजार, और यहाँ पे कितना? एक लाख तीस हजार। ठीक है, नरेशन लिखूं? नरेशन लिखूं? नहीं सर, ना लिखो, हम लिख लेंगे पक्का ना, मेरी कसम लिख लोगे ना नरेशन? देखो सोच लो, bcom में पढ़ना है मुझसे, और अगर गलत सलत कसम खाओगे तो निकल लूँगा मैं। हाँ चलो नरेशन लिख लेना, ठीक है। अब दूसरी एंट्री क्या करेंगे सर? क्या एंट्री होगी बेटा? Goodwill account debit to, अब देखो कितने पार्टनर थे, मान सेक्रीफाइसिंग सबका एक ही एक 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 आएगा ना, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? X capital account, X capital account to Y capital account, और फिर क्या आपका टू जेड कैपिटल Account. अरे तीनों को दिया जाएगा ना बेटा। यहाँ पे बैलेंस कितना हो जाएगा? तीस हज़ार, यहाँ पे दस हज़ार, यहाँ पे दस हज़ार, और यहाँ पे क्या बेटा? दस हज़ार। बताओ एंट्री खत्म हो गई कि अभी भी बाकी है कुछ? अभी बाकी है सर। कौन सी एंट्री बाकी है जल्दी से बताओ सर? विड्रॉ वाली। और कितने रुपए से? दस दस हजार जो मिला है वही? अरे नहीं भाई, अपने हिस्से की goodwill निकाले हो आप, तो एक्स का हिस्सा कितना है? दस हजार, दस का पचास परसेंट कितना? तो पाँच पाँच हजार से एंट्री होगी ना। तो बेटा क्या एंट्री होगी? तीसरी एंट्री देखेंगे, क्या एंट्री करेंगे बेटे? X capital account debit to, अरे रो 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 लो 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 लो, Y capital Z capital यहाँ पे कितना बेटा? पाँच हज़ार, पाँच हज़ार, और यहाँ पे टू बैंक। सर एक बात बताओ, क्या हम यहाँ पे कैश लिख सकते हैं? क्या हम कैश लिख सकते हैं? देखो आजकल डिजिटल इंडिया का ज़माना है, मोदी जी वैसे सब कुछ बंद करने पे तुले हैं, ठीक है। तो फिलहाल आपकी इच्छा कि आप यहाँ पे कैश लिखें या फिर क्या लिखें, बैंक लिखें, लेकिन बेहतर बैंक रहेगा, आप बैंक लिखिएगा, ज़्यादा अच्छा लगता है, ठीक है बेटा, क्योंकि ट्रांजेक्शन फेयर में दिखने लगता है ना। चलो समझ में आ गया बेटा। चलो एक केस और करते हैं, जब goodwill विड्रॉ नहीं किया जाता, जब goodwill वो, अ, ब्रिंग नहीं किया जाता। अच्छा ये कर तो दिया था, लेकिन चलो एक और केस कर लेते हैं, ठीक है। नोट कर लो जल्दी से, आओ जल्दी से नोट करो। चलो आओ देखते हैं। अब यहीं पे एक लाइन लिख लो, व्हेन, वही केस, केस सेम रखते हैं, केस क्या रखते हैं, सेम रखते हैं। व्हेन न्यू पार्टनर, सर ये हमें पता कैसे चलेगा कि नया पार्टनर goodwill ला रहा है कि नहीं ला रहा है? हम लोग कोई ब्रह्मा थोड़ो ना है कि हमने आंख बंद की और हमको पता चल जाए। बेटा क्वेश्चन में दिया रहेगा, कंफ्यूज होने की क्या ज़रूरत है, ठीक है, क्वेश्चन में दिया रहेगा। When new partner does not bring his share of goodwill, share of goodwill, new partner share of goodwill rupees 60,000। New partner share of goodwill rupees कितना बेटा, 60,000, ठीक। चलो पहली एंट्री क्या होगी बेटा, जल्दी बताएंगे। अब हमारी पहली एंट्री होगी बैंक account debit to क्या नाम है, ए ना, A capital account, A capital account. और बेटा कितने रुपए से, एक लाख से। कितने से, एक लाख से। भाई उसके कैपिटल का अमाउंट कितना है, एक लाख ही तो है। और फिर goodwill बांटो इसको, क्या एंट्री करेंगे बेटा, A capital, A capital account debit to X capital account to Y capital account और फिर क्या आपका टू जेड कैपिटल account. बेटा कितने रुपए से, साठ हज़ार इक्वल इक्वल बांटेंगे कितना आ जाएगा, बीस बीस हज़ार ना, बीस हज़ार, बीस हज़ार और कितना आपका बीस हज़ार। समझ में आ गया कि नहीं आ गया, समझ में आ गया बेटा? चलो इसकी पोस्टिंग जल्दी से हम लोग क्या पार्टनर कैपिटल account में भी देख लेते हैं, क्योंकि वहाँ पे थोड़ी सी हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर क्या कैसे एंट्री करेंगे। इसकी पोस्टिंग हम लोग कहाँ देख लेते हैं, आपके पार्टनर कैपिटल account में। केस नंबर वन की भी पोस्टिंग देख लेते हैं और फिर केस नंबर टू जो हमने किया इसकी भी पोस्टिंग देख लेते हैं। ठीक है बेटा, आओ देखते हैं। नोट हो गया सबका, जल्दी से नोट करो। पार्टनर कैपिटल account बनाइए ज़रा जल्दी से। चलो आओ देखो पहले केस की, पहला case partner capital account X Y Z A, X Y Z A. ठीक है, अब पोस्टिंग देखो ज़रा जल्दी से। बाई बैलेंस बी डी, भाई एक्स वाई का जो बैलेंस रहा, ए का तो कुछ है नहीं। बाई बैंक, कितना लाया बेटा ये? एक लाख। कितना लाया ये? एक लाख। और उसके बाद goodwill बांट देंगे बाई goodwill, ठीक है। तो goodwill कितनी आ गई थी आपकी? आ, सा, कितना था? तीस हज़ार था ना, दस हज़ार, दस हज़ार, कितना आपका? दस हज़ार, ठीक। ऐसे चेक करो, एंट्री चेक करो, देखो, ठीक है बेटा। हम पार्टनर कैपिटल Account बना रहे हैं ना बेटा, ये कौन सा केस कर रहा हूँ मैं? केस वन कर रहा हूँ ना। आपको सिंपल सी लेज़र पोस्टिंग करनी है, सिंपल सी लेज़र पोस्टिंग करनी है बस, ठीक है। अब केस टू देखो जरा जल्दी से, case two, X Y Z A, X Y Z A, ठीक। पोस्टिंग देखो जरा जल्दी से, बाई बैलेंस बी डी, जो भी इनका बैलेंस रहा हो, इसका कुछ नहीं है, बाई बैंक बेटा कितना? एक लाख साठ हज़ार, एक लाख कितना? साठ हज़ार। आप इतना ही तो लाए हो। अब उसके बाद पोस्टिंग देखो जरा ध्यान से, एंट्री देखो उससे पहले, ये देखो इसका कैपिटल, जब आप इसका कैपिटल बनाओगे तो ये सारे क्या हैं, क्रेडिट है ना। और जब इसकी पोस्टिंग करोगे तो ये जर्नल एंट्री में क्रेडिट है, तो उधर क्या हो जाएगा आपका, डेबिट हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? यानी जब आप goodwill बांटोगे तो यहाँ क्या लिखेंगे, टू, ध्यान से समझो, टू ए कैपिटल, और ये कैपिटल इसमें बीस हज़ार, बीस हज़ार, और इधर क्या आपका बीस हज़ार। समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आया कि नहीं आया? पक्का गधा कहीं के। ये बीस हज़ार समझो ध्यान से, गलत सलत करवाओगे। देखो ए कैपिटल कितना, यहाँ पे बीस हज़ार, फिर ए कैपिटल नहीं होगा, यहाँ पे एक्स कैपिटल होगा, टू वाई कैपिटल, फिर कितने से, बीस हज़ार से, फिर टू जेड कैपिटल कितने से, बीस हज़ार से। तो अभी आपने सिर्फ एक जगह पे पोस्टिंग की है, सिर्फ एक जगह पे पोस्टिंग की है, किसके कैपिटल में, सिर्फ नए पार्टनर के। अभी पुराने में तो बाकी ही है, पुराने में दे दो बाई, क्या लिखेंगे अब goodwill के जगह यहाँ पे क्या लिखेंगे, ए कैपिटल।
goodwill की जगह यहाँ पे क्या होगा? ए कैपिटल कितना? बीस हज़ार बीस हज़ार बीस हज़ार। मतलब इसका यहाँ से साठ हज़ार क्या हो जाएगा? माइनस हो जाएगा और इन सब में बीस बीस हज़ार रुपया क्या कर दिया जाएगा? जोड़ दिया जाएगा। बताइए समझ में आया कि नहीं आया? इस पोस्टिंग को ध्यान से समझ लेना और अगर ना समझ में आए तो फिर से रिपीट करके एक बार फिर से देख लेना। क्या करना है? सिर्फ पोस्टिंग पोस्टिंग ही तो करनी है। जब आप ए का कैपिटल बनाओगे, मान लीजिए एक मिनट के लिए, जब आप किसका कैपिटल बना रहे हो? ए का, तो आप एक्स वाई जेड को ही तो भेजोगे। और एक्स वाई जेड यहाँ पे क्या है? क्रेडिट है कि डेबिट है? सर क्रेडिट है। तो लेजर में ये किस साइड जाएगा? डेबिट साइड में। ये देखो डेबिट साइड, ये रहा आपका डेबिट साइड ना। और जब आप एक्स का सिर्फ कैपिटल बनाओगे, किसका कैपिटल बनाओगे? एक्स का, तो अपोजिट कौन है? ए है ना। तो ए यहाँ पे क्या है? डेबिट है कि क्रेडिट है? डेबिट है। तो ये पोस्ट किस में होगा? ये देखो क्रेडिट में पोस्ट हुआ कि नहीं हुआ? क्रेडिट में पोस्ट हुआ कि नहीं हुआ? क्रेडिट में पोस्ट हुआ कि नहीं हुआ? पॉइंट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? ठीक है, तो ये आपका ट्रीटमेंट है एडमिशन वाला, goodwill का treatment in case of the क्या? एडमिशन। इससे ज़्यादा कुछ नहीं है भाई, कसम खिला लो, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। क्लियर हो गया बेटा लोग? हाँ जी। हम्म, कहाँ हो? अच्छा यहाँ पे, ओ my गॉड, यहाँ पे एक लाख साठ हज़ार होगा भाई, यार गधा कहीं एक ही लाख तो ला रहे हो भाई साहब। सवाल सुनो, आप क्या क्वेश्चन कह रहा है कि सिर्फ आप एक लाख ला रहे हो, टोटल आपको एक लाख साठ हज़ार लाना था। अगर आप इनका बैलेंस सीडी निकालोगे तो यहाँ पे बैलेंस कितना बचेगा? चालीस हज़ार तो बचेगा। और मैंने क्या कहा था, घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। goodwill का अमाउंट उनके कैपिटल में से क्या कर दिया जाएगा? माइनस कर दिया जाएगा। समझे भैया युवराज सिंह? कोई दिक्कत तो नहीं अब? हाँ भाई कोई दिक्कत तो नहीं अब? चलो तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। अब मिलेंगे कल की क्लास में, जब हम वर्कमैन कंपनसेशन, इन्वेस्टमेंट फ्लैक्चुएशन जैसे टॉपिक को क्या करेंगे बेटा जी, डिस्कस करेंगे। तो आज की क्लास कैसी लगी इसके बाद, अच्छा ये वाला ज़रूर नोट कर लेना, ये वाला, ये वाला कंपेरिजन ज़रूर नोट कर लेना, ठीक है। अच्छा आज की क्लास कैसी लगी इसके बारे में बेटा आप ज़रूर कमेंट करिए और कमेंट बॉक्स में भर दीजिए जो भी आपके मन की बातें हैं, जो भी आपके मन में आता है। अच्छा आता है तो भी लिखिए, अगर नहीं समझ में आता तो भी लिखिए, ठीक है बेटा, लेकिन ज़रूर कमेंट करिएगा, क्योंकि देखो जब आप कमेंट करते हो ना, जब आप लाइक करते हो तो वीडियो की रीच बढ़ती है। और मुझे ऐसा लगता है कि मैं जो आपको पढ़ा रहा हूँ थोड़ा सा तो आपको समझ ही आ रहा होगा, थोड़ा थोड़ा आ रहा है कि कितना आ रहा है?
थोड़ा थोड़ा आ रहा है, पूरा पूरा आ रहा है? थोड़ा थोड़ा आ रहा है। अब इसमें भी मेरी गलती है। <laughs> चलिए ख्याल रखिए आप सभी अपना, मिलेंगे कल, तब तक के लिए जय हिंद, जय भोलेनाथ।